आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो, उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ डाउनलोड नाओ और उसने यूनिट सेल प्राइज रखी पैंसिल रेजर और शापनर की रूपीज 2.50, 1.50 और 1 रूपीज ठीक है रिस्पेक्टिवली और प्रोडक्शन कॉस्ट कितनी आई थी उसकी यूनिट प्रोडक्शन कॉस्ट आई थी 2 रूपीज, 1 रूपीज और 0.50 रूपीज रिस्पेक्टिवली ठीक है अब क्या बोल रहा है कि based on above information हमें क्या find करना है gross profit in both market मतलब total profit कितना हुआ दोनों market का मिला के ठीक है तो सबसे पहले हमें पता है कि profit क्या होता है profit होता है हमारा cost price profit होता है हमारा selling price minus cost price ठीक है अब अगर यहां के लिए देखा जाए तो profit क्या है pencil के लिए अगर हम देखें तो 2.5 minus 2 that will be 0.5 ठीक है तो pencil के लिए हमारा क्या आ रहा है profit आ रहा है यहां पे हमारा 0.50 रूपीज ठीक है similarly eraser के लिए गर calculate करें 1.5 minus 1 तो यहां पे भी क्या रहा है 0.50 रूपीज ठीक है शापनर के लिए 1 minus 0.50 इसके लिए कितनी profit आ रही है रूपीज 0.50 ठीक है तो यहां से हमें क्या पता चल रहा है रूपीज 0.50 unit profit हो रहा है हमारा एक unit पे कितना profit हो रहा है 0.50 for each product ठीक है जितने भी हमारे product वो produce कर रहा है seller that is pencil eraser शापनर सबके लिए एक पे कितना मुनाफ़ा हो रहा है इसको 0.50 का ठीक है अब यहां पे देखो अगर हमें total profit निकालना है तो क्या होगा total number of products into जितना भी profit हो रहा है ठीक है profit का cost ठीक है जितना भी profit आ रहा है अगर हम उसको total product से multiply कर दे तो हमारा क्या आ जाएगा gross profit ठीक है तो gross profit के लिए हमें सबसे पहली क्या निकलना पड़ा होगा कितना उसने gross pencil sell की दोनों market में कितना eraser sell किया और कितना sharpener sell किया उसने तो pencil कितनी sell किया उसने 10,000 प्लस 6,000 that is 16,000 eraser कितना sell किया उसने 22,000 और sharpener कितना sell किया उसने 26,000 ठीक है तो यहां से अगर हम product की बात करें total product ठीक है अगर हम matrix के थूरू solve करते हैं तो क्या होगा हमारा 16,000 pencil 22,000 eraser और 26,000 sharpener ठीक है और अगर हम profit की बात करें profit कितना हो रहा है 0.50 pencil के लिए 0.50 eraser के लिए और 0.50 sharpener के लिए ठीक है तो यहां से अगर हम gross profit निकाले gross profit तो क्या आएगा product total product जो भी है into profit कितना हो रहा है ठीक है तो यहां से अगर हम देखें तो क्या आजाएगा हमारा total product क्या है 16,000 22,000 and 26,000 ठीक है multiplied by profit कितना है 0.50 0.50 and 0.50 ठीक है multiply करेंगे अब देखो matrix क्या है 1 x 3 and 3 x 1 तो अगर इनका multiply करेंगे तो क्या मिलेगा हमे यहां से मिलेगा 1 x 1 की matrix तो यहां पर अगर करें हम तो 16,000 x 0.5 क्या हो जागा 8,000 plus 22,000 x 0.5 11,000 plus 26,000 x 0.5 will be 13,000 ठीक है add करेंगे तो यहां से क्या आजाएगा 11,000 plus 8,000 will be 19,000 ठीक है 19,000 plus 13,000 will be 32,000 ठीक है, तो gross profit कितना हुआ है gross profit हुआ है rupees 32,000 ठीक है, तो यह क्या हो गया हमारा answer आ गया ठीक है, option से tally करेंगे तो option number C is all right answer ठीक है, C option क्या है हमारा correct answer है ठीक है, thank you Classics to 12 से लेके NEED IIT जेही, Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या WhatsApp कीचे अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर